Hello students, welcome to our one concept today session जिसमें आज हम डिसकस करने वाले हैं about कुरिल आलेंड डिस्प्यूट Recently ही एक बार फिर से कुरिल आलेंड डिस्प्यूट ख़बरों में रहा है जानेंगे but is the reason behind it और क्या दोनों दिशों के लिए इस इन आलेंड की significance है शुरू करते हैं आज का session अभी recently ही Japan ने अपनी diplomatic blue book जो की आपकी early उनकी foreign policy की report को present करती है उसमें एक बार फिर से ये जो आपका कुरिल आलेंड का issue है इसे highlight किया है और चार कुरिल आलेंड के जो main आपके आलेंड से उन पर अपना अधिकार भी जाहिर किया है साथ ही साथ जो illegally आपका occupied किया है रशिया ना पूरे कुरिल आलेंड को उसका विरूध भी किया है ठीक है तो एक बार फिर से ये चर्चा में रहा अब सबसे पहले हम location देखेंगे कि भी location कहा है कुरिल आलेंड की तो थू दिस मैप यू आपका इंडो पैसिफिक रीजन है रश्या और बैसिकली जपान के बीज का एरिया है और यह जो कुरिल आईलेंड है यह सभी पूरा जो एक शेत्र है स्टूडेंट्स अगर मैं बात करूं इसकी स्टेटिक सिग्निफिकेंस की तो आप देख सकते हैं इंडो पैसिफिक रीजन में इसका महदपूर्ण स्थान है और इसलिए रश्या जो है इस पूरे रीजन पर अपना अधिकार अपना कंट्रोर रखना चाहता है अगर मैं बात करूं कि भाई जो आपका रश्या है उनका पूरे किस खेतर तक अधिकार है क्या उनकी डिमांड है तो रश्या का कहना है कुरिल आइलेंड कम्प्लीटली बिलॉंग स्टू रश्या यहां पर जो है अपना डिमांड रखता है कहता है कि भाई इस फो पूरील आइलेंड बिलॉंग टू जपान नॉट अंटायल कूरिल आइलेंड रीजन यहां पर जो है अभी पिछले कुछ समय में खबरों में एक बार फिटसे रहा था अभी ग्लोबली हमने देखा रश्य और उक्रेइन वार की वज़े से रिश्या न्यूज में रहा है और पिछले कुछ एक दो साल में ही हमने देखा यह कम चटका जो प्रविंस हैं यहां पर मेजाइल्स को डिप्लॉई किया है रिश्या में ठीक है नौ एक और में बात क्लियर कर तू रीसंटली अगर हम देख कि इसका ऊंसर भी में अवुक्त आईडि क्या तो यहां और इसकली जो है क्या क्यार स्फिरेशन से हैं डो नहीं देशों की कि अब सरथ बेक्ग्राउंट पर और पिक्क्राउंन में प्रोट क्वायलेंच को he six तो ब्राइनेटी और साउथ कुरिल आइलेंड से रिलेटेड है जैसा मैंने कहा कि जपान की जो मांग है वो पूरे कुरिल आइलेंड पे कभी भी नहीं थी तो पूरे कुरिल आइलेंड का डिस्प्यूट नहीं है जो सर्दन जो कुरिल आइलेंड है उसी का डिस्प्यूट है यह मामला है जबकि दूसरी तरब मैंने जैसा कहा रश्या जो है पूरा ही क्लेम करता है अब थोड़ा सा और हम थोड़ा हिस्टोरिकली समझेंगे कि भाई कैसे क्या स्कूरिल आइलेंड का रहा है क्यों डिस्प्यूटेबल है क्या सेग्निफिकेंस है फ्रदर उसे भी हुए है कि कमर्शल बहुत जादा नहीं है तो यहां के जो आइलेंड है इनके साथ कुर्चरली एसूसेशन बहुत पुराने समय से और इसलिए ही सिर्फ चार रीजन पर ही अपना जो है अधिकार अपनी मांग जो है यह जबैनर रखी हुई है नाव डिस्प्यूट की बात में जमीन से रिलेटेड तो इसके तहट क्या किया कि जो सर्दन कुरिल जो आइलेंड का रीजन है मतलब यह सारा रीजन है यह आपका स्विकार कर लिया रश्यान है इस टीटी के अंदर यह याद रखेंगे 1855 में टीटी ऑफ शिंबोडा यह पहली टीटी ऐसी हुई थी उ इसमें जो है एक प्रपोजल यहाँ पर रखा रश्यान है कि आप जो है कुरिल आइलेंड समसे सारे ही ले लिजिए विल गिव यू कुरिल आइलेंड बट इसके बदले है जी सखाईन आइलेंड का रीजन है क्योंकि यहाँ पर भी डिस्प्यूट है बिट्वीन रश्या इन जपैन ठीक है तो इस पर आप जो हैं complete jurisdiction accept करेंगे रश्या की यह जो है यह मांग रश्या नहीं रखी फ्रादर इसी के तहए जो था ट्रीटी के तहए आगे मूव किया गया अब 1905 में क्या हुआ रश्या जपैन वार होता है जिसमें जपैन डिफीटिड रश्या ठीक है विकस रश्या इसमें हार गया था तो जपैन नहीं जो सखाईन प्रोविंस है आपका पूरा सर्दन सख इच भी माला गया रश्या की दरफ से देट इट से ब्रेक अफ ट्रीटी आफ जो पहले साइन के गी थी सेंट पीटर्सबर्ग यहां से डिस्पूट होता है एं देन फ्रदर रश्या स्टार्ट ग्रूइं इन 1945 तो सोबीट यूने ने कंप्लीटली जो आपका कुरिल चेन ह अगर मैं अपने समझाओ ये सखाइन प्रोविंस है इसको भी अपने कब्जे में ले लिया और अन्टायर कुरिल आइलेंट थीक है मतब ये जो चार है आपके प्रोविंस इस पर भी अपना दिकार कर लिया नाओ इसका आव वीरोध जपैन करता है और अलाइड पार्स के स कुछ भी तो फानली इसका कोई रहे नहीं गया तो आप समझ पाए हो कि कुरिल आइलेंड की एक हिस्ट्री क्या रही है ठीक है सो अलाइसली वी किन से दाट अब इस पूरे रीजन पर अधिकार जो है पूर इश्या का है जबकि जबैंग का कहना है इस फोर आइलेंड बिलॉंग्स टू देखे होता ही ही है ना जो रीजन आप से जुड़ा होगा वह कुल्चरली भी जुड़ा होगा जिसे भारत में कच्छा थी आइलेंड का विशे है जो भारत ने गिफ्ट किया था आपके श्रिलंका को लेकिन बाद में जो तामिल वहां के लोग है वो कुल्चरली एसोसेटर रहे है पास्ट सो मनी एर्स ठीक है तो उनके सेंटिमेंट वहां पर आहत होते है तो यह तीजे यहां पर भी है होकाडू प्रविंस जुड़ा हुआ है ठीक है किसे इस पूरे चार रीजन से कौन-कौन से है इतुरूप, कुनाशीर, सिक्तौन एंड हमवाई आइलेट तो यह याद रखेंगे स्टूडेंस चलिए Now, talk about the significance of this region, क्या significance है इस पूरे रीजन की, सबसे पहले हम बात करेंगे Natural Resources Natural Resources point of view से देखें तो इस पूरे रीजन की significance बहुत जादा है एक important fishing point है, ठीक है, fishing resource का एक important point है, fisheries के लिए बहुत जादा यहां पर फायदे मन्द है, ठीक है तो यह कह सकते है Natural Resources point of view से, इसके अलावा, oil and natural gases के, oil and natural gases के reserve भी यहां पर बहुत जादा है तो दोनों ही देश यह भी कारण है कि चाहते हैं that this whole Kuril island belongs to, ठीक है, not the whole, the southern Kuril island belongs to Japan ठीक है, this is what Japan says and of course Russia भी चाहेगा कि पूरा दिकार उनका इस पूरे रीजन में रहे इसके अलावा भी जो है रियर, uranium deposit, रियर आपका element होता है, metal होता है, uranium वो भी यहां पर प्रचूर मात्रा में पाया जाता है और आपकी industrial जो industry है, industries में इसका इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है तो यह भी यहां पर बहुत जाता है, इसकी वज़े से भी demand मतब दोनों यह देश चाहते हैं कि अधिकार रहे Now, strategic importance पर आएंगे, so Russia के लिए इस पूरे region की strategic importance बहुत अधिक है, अगर मैं आपको इस map के माध्यम से समझाओं सो better आप समझ पाएंगे As you can see that, कि जो Indo-Pacific region है, इसका upper part है, यहां पर रश्या जो है boundary share कर रहा है, ठीक है और अगर इस पूरे region पर रश्या का control रहेगा, तो क्या होगा, इंडो-Pacific region में जो USSR की 1991 से पहले मतब cold war period में presence थी, वो कही न कहीं फिर से दर्शाना चाहता है, इसलिए missiles भी set की है अपनी strategic presence को की ऐसा नहीं है कि हम completely यहां से निकल गए है, जब आपका western nation quad के माधन से अपनी presence को और strengthen कर सकता है, या bilateral, multilateral बहुत से और aligned यहां पर जपान, Australia या different nations के साथ किये हो है, so why not Russia, रश्या क्यों ना अगर उसको कोई region में advantages का फायदा वो उठाए, ठीक है, तो रश्य के लिए strategic, इसकी significance बहुत है, दूसरी तरफ अगर मैं बात करूँ, इसकी strategic significance हम देखें, Japan के लिए भी है, एक important यह सी रूट है, यहां से trade किया जा सकता है, important fishing point है, तो trade point of view से भी देखेंगे, tourism point of view से भी देखेंगे, यहां बहुत से hot springs है, naturally blessed region है यह, तो tourism point of view से भी significance बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, now cultural importance, तो जैसा मैंने कहा, Hokadu, Hokadu province से लगाव शेतर है, conservative लोग ज़्यादा है, हांके भावनाओं से, culturally associated है, southern आपके कुरिल आइलेंड से, ठीक है, तो कही ना कहीं, इसकी वज़े से भी significance बहुत ज़्यादा हो जाता है, Japan के लिए, हालांकि रि cultural resources, point of issue, तो significance हो सकता है, culturally जो significance है, वो Japan से ही ज़्यादा है, so I hope student अच्छे से आप इस मामली को समझ पाए हूँ, और अभी recently ही इसकी वज़े से खबरों में भी रहा है, ठीक है, और ऐसी सवाल student बहुत बार आपके exams में पूछ की लिए जाता है, चले आज के लिए इतना ही, Thank you very much.